हेलो एंड वेलकम टू और लिडर्स में आज के वीडियों हम डिस्कस करेंगे जो 23rd October का हिस्टरिकल इवेंट्स है उसके बारे में देखेंगे आज 23rd October है 2018 देखेंगे 23rd October को जो हिस्टरिकल इवेंट्स हुए थे पूरे हिस्टरि में हम उसको देखते चलेंगे और यह वीडियो आप रोज आएगा ऐसे एक दिन का जो भी जो डेट होगा उसके इसके इवेंट्स के बारे में देखेंगे तो अब वीडियो को देखेंगे ना भोले आपको बता है कि हम जो राने थी उन्हीं की तरह है कर्नाटक में हुआ था 1778 में 23rd October को इसी के साद जो मैसूर के महराजा थे महराजा के सच्छीव जो थे मिर्जा इसलाम उनका जनम हुआ था 1883 में इसी डेट को सर्मिक नेता जो खंडु भाई देशाई थे उनका जनम भी 23rd October को हुआ था 1898 में राज्थान के पूर्व मंत्री और भारत के उप्राश्पति भाईरो सिंग से खावत वार में सबने जना होगा उनका जनम भी 1923 को 23rd October को हुआ था हिंदी सिनेवा के परसीद हास अभिनेता जो कमेडियन थे देवेंद्र बर्मा उनका जनम भी 1937 में हुआ है जो देवेंद्र बर्मा है उनका जनम 1937 को 23rd October को हुआ था अगर भारत के उद्धोग पति यह समासरी और भारत के ऐसे टेलिगाम कंपनी एयर टेल जो है उसके जो चेर्मेन है अभी सुनिल मित्तर उनका जनम भी 1937 को 23rd October को हुआ था इसके साथ अगर कुछ historical events देखते हैं कि कौन कौन से से historical events है जो की 23rd October को हुए थे तो मेर कासिम का नाम सबने सुना होगा जो लोग हिस्ट्री से रिलेटेड है या हिस्ट्री बैग्राउंड से उन्होंने मेर कासिम का नाम सुना होगा 1850 में वह भी 23rd October को हुआ था इसके साथ जो ब्लास एज असकोट अमरिका में 2010 में अकेले ऐसी महिला बने जो कि पहली बार हवाई जो उड़ाई थी इसके साथ निवर्क में लगभग 25,000 महिलाओं ने मद्दान की अधिकारिक मांग के लिए 1915 में इसी डेट को परदर्शन सुरू किया था इसके साथ ही जो जर्मन सेना थी उनने सब 22 में सेंसिनिक आधिकरान किया और वहां सोब्यत जो गनराज खाओ उसको कुचल दिया था यानिकि जो यूए से साथ था उस समय का वह आई जो आज का रसिया है वो इसके साथ ही अगर अलामर्मीन यूद के सब्सक्राइब के दिवरान जो उत्री मिर्स का चेतर रहा जहां अलमैन में ब्रीटिस और जर्मनी सेनाओ को सिर्म सेनाओ के बीच उननी सब 22 में एक यतिहासी की यूद हुआ था इसके साथ ही जो नेताजी सुभास संद्र बोस्ते उनी सब तैंतालीस में इसी दिन को आज जो है नारवय में है जो कि सन्युक्त राज संग के पर्थम ससीव जो नारवय से हैं वो 1946 में नियुक्त किये गये थे 23 अक्टूबर को ही सन्युक्त राज संग जो इवेन हुए उसकी महासाभा नियुवार्क में 1946 को पहली बैठक होई थी इसी डेट को जो ग्रेटी कोरी और उनके पती कार्ल्स कोरी है वो ऐसे पहले दमपत्य बने ऐसे कपल बने जिन्हें 1947 में चिकिस्ता के छेतर में नोबल ब्राइस समानित किया गया दोनों को और यह पुरुशकार उन्हें जो कर्भो हाइटर साइकल था उसके सिधान पे दिया गया था अगर और इवेंट्स की बात करें तो हंगरी की जन्ता ने 1956 में पूरे सोवियत जो संग था जो ईवैसे था उसके बरचस्वे के बिरुद संघर साराम किया था इसके साथ ही रुशी कभी और उपनेशकार जो बोरिस पास्तरनाक को 1908 में इसी डेट को साहित में लिटरेचर में नोबेल प्राइज दिया गया था अमरिकी राइसपती रिचार्ड एम निक्सन जो थे उनको वाटर गेट मामले में 1973 को इसी डेट को टेप जारी करने की साहमाती दी गई थी लेबनान में 1983 में जो मुस्लिम संगर्स करताओ थे उनके द्वारा जो अमरिकी और फ्रांसेसी अधिकर्णियों को ठिकाने पर साहमत प्रेमी आकर्मन में जो हुआ था उसमें तक्रीबन 241 अमरिकी और 58 फ्रांसेसी जो साइनिक थे वो मारे गए थे चीन और जपान ने 1978 में इसी डेट को 23 अक्टूबर को जो बहुत लंबी यूद चली आ रही थी जो सत्रुता थी उद्धी के परते यह तरसे यूद नहीं था एक तरसे कोल्ड वार उनकी जो चलता आ रहे था उसको अपचारिक तरीके से एक तरसे समाप्त कर दिया गया इ इसके साथ ही जो सोवियत संग के प्रधान मंत्री थे एक सनी एन कोशीजीन ने 1980 में इसी डेट को इस्थिवात दिया था लिविया और सिर्या द्वारा 1980 में इसी डेट को एकी करण की घोशना की गई थी यानिकी इन की यूनियन किया गया था हंगरी ने स्वयम को 23 अक्टूबर को 1989 में खुद को एक रिपब्लिक स्टेट घोशित कर दिया था हंगरी जो है वो सोवियत संग यानिकी जो उस समय का इसस आर था उससे 1989 में जो 33 बर्स के बाद यानिकी उतने दिने तक हंगरी जो था वो उनके हंदर था यह एक तरह से उसी दिन गनराज बना था जो की उपर भी हमने बताया पकिस्तान ने 23 अक्टूबर को ही 1998 में कास्मीर समस्या का समधान जो है वो आत्म निर्नर से लेने की मांग को दोहराई थी जपान ने 1998 में 23 अक्टूबर को दिवतेबियो से जूद के बाद पहले अपने जो बैंक थे उसको नेशनल नेशनलिस्ट किया यानि राश्टिय करन उस बैंक का किया था अमरीकी विदेश मंत्री जो थे मैडलिन अल्वराइट की 2000 में उत्तर कोरिया के जो राश्ट पती थे उस समय जो नौर्थ कोरिया है कीम जोंग लिंक से अतिहासिक मुलकात की थी जो इसके बाद से जो पहला जो यह पहला ऐसा मुलकात था कि जो जो नौर्थ कोरिया है उसके साथ बादशित की गई हो उसके बाद 2018 में डोनल्ड ट्रम्प ने की किंग जोंग से तो अगर 23 अक्टूबर के और इवेंट्स के बाद में देखे तो नासा ने जो माक्स ओडिसी अंत्रिक्स यान था उसको 2000 में 23 अक्टूबर को मंगल गरह की परिकरमा के लिए शुरुआत किया था एपल ने 2000 में 23 अक्टूबर को ही आईपट बजार में उता रहा था अगर माववदी हिंचान ने जो 23 अक्टूबर है 2003 में नेपाल के जो पूर मंत्री थी उसके आवास में बम चे जो आवास था से बम चे उड़ा दिया था भारत और बल्गरिया ने जो प्रदरपन संधी था तो 23 अक्टूबर के ही 2003 में हस्ताक्षर किये थे इसके साथ ही अगर अंतरराष्टिय परमाडू उर्जय आजन्सी को जो इरान है 2003 में अपनी परमाडू रिपोर्ट सौपी थी वो 23 अक्टूबर ही था 23 अक्टूबर को जो बिश्व अकेले सुपर्सोनिक बीमान कार्ण कोड ने 2003 में निवाग से अपनी आखरी उमान भरी थी जपान में 23 अक्टूबर 24 को आये कम में लगभग 85,000 ऐसा मानने था है कि जो लोग थे वो बेघर हो गए थे सुदान सरकार्ट ने 2006 में 23 अक्टूबर को सन्युक्त राश्रंग इवेने के जो दूथ हैं उनको अपने देश छोड़ने का आदिश दिया था Cambridge BC विदाले ने 2007 में CBI के पूर्व डाइरेक्टर आरके रागहौन को अपने नए सलाहकार बोर्ड में न्यूक्त किया था वो डेट 23 अक्टूबर ही थी नया कंपनी विदाएक जो नया जो नियू कंपनी रूल 2008 में लोग सभा में 23 अक्टूबर को ही पास होई थी तुर्की के पूर्वी वान छेत्र में 2011 में जो भुकम पाया था जो कि जिसकी 7.23 मान के चलते हैं इतना जो त्रिवता प्रांस के बिख्यात कभी और लेखन टेनोफेल गोएटे का नीधन उन्नी सब 1872 में 23 अक्टूबर को ही हुआ था प्रांबीर चक्र से समानेत भारतिय सैनिक सुबेदार जोगिंदर सिंह का नीधन 1962 में 23 अक्टूबर को हुआ था परसिद महिला करंदकारी नेली सेनर गुपता का नीधन भी 23 अक्टूबर 1973 को हुआ था कासी जो बरत्वान जिसे बनारस के नाम से जानते हैं वहां के परसिद जो साहितकार थे भुला संकर ब्यास का नीधन 2005 में 23 अक्टूबर को ही हुआ था इसके साथ ही जो लोक पर ये कभी थे जो गायक थे कभी थे और संस्क्रेटी कर्मी थे उनका जो भुपन हाजारी का को लंबी बिमारी के साथ ही 2011 में नीधन हो गया था 23 अक्टूबर को ही तो यह हमारे वीडियो का उन्त और आसा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा ह जरू करे और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू कर ले ऐसे और वीडियो के लिए और थाइक यू फर वासिए इस वीडियो गाद ब्लेस यू अल